तो दोस्तों, स्वागत है आपका TGT PGT की क्लास में। अगर आप TGT PGT की तैयारी कर रहे हैं तो आपको हमारे साथ अवश्य जुड़ना चाहिए, क्योंकि हम ला रहे हैं आपके लिए बेहतरीन वीडियोस। चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, सौंदर्य अलंकार है किसने कहा है? कुंतक, वामन, मम्मट, भामह है। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों वामन। किसने कहा है? वामन ने। वामन जो है रीतिरात्मा काव्य से कहने वाले कवि हैं। उन्होंने रीति को और आत्मा, काव्य की आत्मा कहा है। इनका समय आठवीं शताब्दी का उत्तरार्ध और नौवीं शताब्दी का पूर्वार्ध माना गया है। रीतिरात वामन जो है, इनका एकमात्र ग्रंथ मिलता है काव्यालंकार सूत्र। क्या मिलता है दोस्तों? काव्यालंकार सूत्र, जो पांच अधिकरणों में लिखा गया है और उसके कुल बारह अध्याय हैं। अगला प्रश्न ले लेते हैं दोस्तों, आचार्य भरत के मत में काव्य के कितने दोष बताए हैं? छह, दस, सात, पांच। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ख, दस। आचार्य भरत ने काव्य के दस दोष बताए हैं। उनकी जो नाट्य शास्त्र है भरत मुनि का, बहुत ही प्रसिद्ध ग्रंथ है। और आचार्य दंडी ने भी दस दोष बताए हैं। वामन की बात करें तो बीस दोष बताए हैं और विश्वनाथ ने काव्य के सत्तर दोषों की चर्चा की है। लेकिन भरत के कितने हैं? दस। अगला प्रश्न ले लेते हैं दोस्तों, संकेत टीका काव्य प्रकाश के ऊपर लिखी हुई है कि रचनाकार कौन है? माणिक्य चंद्र, गोविंद ठाकुर, विश्वनाथ, महेश चंद्र। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों माणिक्य चंद्र। कौन है? माणिक्य चंद्र जो है इस टीका के टीकाकार हैं और 1160 ईस्वी में इस संकेत टीका का समय बताया गया है। और एक है काव्य प्रकाश के ऊपर जिसका नाम है काव्य प्रदीप। क्या है दोस्तों? काव्य प्रदीप, जिसके जो टीकाकार है वो गोविंद ठाकुर हैं। और संकेत टीका के कौन है दोस्तों? माणिक्य चंद्र। अगला प्रश्न ले लेते हैं दोस्तों, करुण रस के देवता है। दोस्तों इसका आंसर बताने से पहले मैं आपसे कहूंगा कि अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो पहले पढ़कर, क्योंकि ये जो प्रश्न है ये अभ्यास है। केवल आप जो प्रश्न याद कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, उनको आप अच्छी तरह से अपने मस्तिष्क में रमा लें, उसके लिए हम इसका अभ्यास कर रहे हैं। पुस्तकों को आपको पढ़ना पड़ेगा, पढ़ने के बाद आप इन टेस्टों को दीजिए। जितने अभ्यास देंगे उतने ही ज्यादा आपकी गलती होने की संभावना कम होगी। तो अगला प्रश्न है, करुण रस के देवता कौन है? यम है। कौन है दोस्तों? यम। करुण रस के देवता। हर रस के देवता के बारे में दिया हुआ है, आप उनको ठीक से पढ़कर फिर इन प्रश्नों का अभ्यास कीजिए हमारे साथ जुड़कर। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, दंडी प्रणीत काव्यादर्श में कितने परिच्छेद हैं? आठ, छह, चार, तीन। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों चार। कितने हैं दोस्तों? चार। दंडी प्रणीत काव्यादर्श में चार परिच्छेद बताए गए हैं। आचार्य दंडी जी का जो रचना है वो काव्यादर्श है और इनका जो समय है वो सातवीं शती का, सातवीं जो शताब्दी है उसका उत्तरार्ध बताया गया है। आचार्य दंडी ने संस्कृत गद्य साहित्य की चार कोटियां बताई हैं। कितनी कोटियां दोस्तों? चार। संस्कृत, प्राकृत, अपभ्रंश और मिश्र। ये प्रश्न भी पूछ लेते हैं, संस्कृत, प्राकृत, अपभ्रंश और मिश्र, ये गद्य साहित्य की चार कोटियां बताई हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं, भामह के मत में अर्थालंकार है बीस, छत्तीस, अड़तीस, उनतालीस। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों छत्तीस। कितने हैं दोस्तों? छत्तीस। भामह के मत में, भामह ने अपने ग्रंथ में जो काव्य अलंकार है उसमें अड़तीस अलंकारों की चर्चा की है, जिसमें से छत्तीस अलंकार तो उनके अर्थालंकार ही हैं। कितने हैं दोस्तों? अर्थालंकार। भरत मुनि ने अपने नाट्यशास्त्र में चार अलंकारों की चर्चा की है। वामन ने तैंतीस, दंडी ने पैंतीस, भामह ने अड़तीस, उद्भट ने इकतालीस, रुद्रट ने अड़सठ और मम्मट ने सड़सठ, जयदेव ने सौ, अप्पय दीक्षित ने एक सौ बीस। ये बार बार हम इसलिए डिस्कस कर रहे हैं जिससे कि आपका जो रिवीजन है वो होता रहे। अगला प्रश्न देख लीजिए दोस्तों, मुग्धा नायिका होती है स्वकीया, परकीया, अन्याया, साधारण स्त्री। तो इसका सही उत्तर है स्वकीया। जो मुग्धा नायिका है वो स्वकीया कोटि की होती है। भरत मुनि के अनुसार आठ नायिकाओं के प्रकार बताए गए हैं। वासक सज्जा, विरहोत्कंठिता, खंडिता, विप्रलंबा, स्वाधीन पतिका, कलहांतरिता, पोषिक भद्रिता और अभिसारिका। ये आठ प्रकार उन्होंने बताए हैं नायिका के, और इनमें से उन्होंने बताया कि मुग्धा जो नायिका है वो स्वकीय नायिका ही होती है। अगला प्रश्न ले लेते हैं दोस्तों, औचित्य के कितने भेद बताए गए हैं? तेरह, पच्चीस, सत्ताईस, तीस। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों सत्ताईस। कितने भेद बताए हैं? सत्ताईस। क्षेमेंद्र ने औचित्य विचार चर्चा नामक पुस्तक में औचित्य की चर्चा की है और उन्होंने अपने जो काव्य होते हैं उनमें औचित्य को ही सर्वश्रेष्ठ बताया है। एक तरह से ये संप्रदाय चला दिया था उन्होंने औचित्य विचार चर्चा के माध्यम से, और इन्होंने ये अभिनव गुप्त के शिष्य बताए गए हैं। क्षेमेंद्र कौन? अभिनव गुप्त के शिष्य। अगला प्रश्न है दोस्तों, भुवः प्रभवश्च, यहाँ विभक्ति होती है द्वितीया, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों पंचमी। कौन सी विभक्ति होती है? पंचमी विभक्ति होती है। प्रभव का अर्थ होता है उत्पत्ति स्थान, तो उत्पन्न होने वाले का प्रभव अपादान होता है। जैसे हिमवत है गंगा, हिमालय से गंगा प्रभवती उत्पन्न होती है। तो यहाँ कौन सी विभक्ति हो गई दोस्तों? पंचमी विभक्ति। अगला प्रश्न ले लेते हैं दोस्तों, कृत्यानाम कर्तृवा सूत्र से विभक्ति होती है तृतीया, षष्ठी, दोनों या कोई भी नहीं। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों दोनों। कृत्यानाम कर्तृवा, कृत्य प्रत्यान जो शब्द होते हैं उनके योग में तृतीया और षष्ठी विभक्ति होती है। जैसे पिता मम पूज्य, पिता मेरे पूजनीय हैं, या पिता मया पूज्य, पिताजी मेरे पूज्य हैं। इन दोनों में मम और मया दोनों का प्रयोग हुआ है, तो तृतीया और षष्ठी विभक्ति का प्रयोग होता है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, बने रहिए हमारे साथ। अगर आप TGT PGT की तैयारी, अभी हम लोग TGT PGT की तैयारी करवा रहे हैं, तो मुझे उम्मीद है कि आपके लिए ये प्रश्न जो है बहुत ही लाभकारी सिद्ध होंगे। बहुत।